आप सबका स्वागत है manoj kumar das classes में। आज जो है हम लोग ctet का Child Development and Pedagogy से रिलेटेड जो है PAPER 2 का क्वेश्चन नंबर 1 से 10 लाए हैं। चलिए चलते हैं। चलिए आज का पहला क्वेश्चन है, बालकों के व्यक्तिगत विकास, बा-, बालकों के व्यक्तिगत विकास के लिए विकासात्मक प्रतिमानों को उद्धत करके सटीकता से पक-, व पक्के तौर पर भविष्यवाणी की जा सकती है। कभी ऐसा पॉसिबल नहीं कि आप पहले से ही भविष्यवाणी कर दोगे कि ये बच्चा ऐसा होगा या फिर ये ऐसा बनने वाला है। दूसरा ऑप्शन है के लिए पूर्वानुमान बिल्कुल नहीं लगाया जा सकता, ये भी नहीं है, कुछ कुछ हम लोग अनुमान लगा सकते हैं, ये भी रॉन्ग हो जाएगा। के लिए कुछ हद तक पूर्वानुमान लगाया जा सकता है, परंतु सभी बच्चों के विकास की दर अलग-अलग होती है, ये सटीक आंसर है। सबका जो है ना पूर्वानुमान लगा सकते हैं हल्का फुल्का, लेकिन उस सभी का जो विकास का दर जो है अलग-अलग होता है, ठीक है। कोई बाद में जाके और ज़्यादा विकास कर सकता है, कोई पहले से विकास कर रहा है लेकिन आगे जाके उसका हो सकता है कि रुक जाए किसी कारणों से भी। तो ये सबसे सटीक आंसर हो गया ऑप्शन 3। और अव्यवस्थित वो असतत होता है, ये रॉन्ग हो गया। ऑप्शन 3 इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? विकास क्रमबद्ध नहीं होता, विकास क्रमबद्ध नहीं होता, ये तो फॉल्स है, होता है, धीरे धीरे विकास होते रहता है, क्रम से चलते रहता है, ठीक है। कोई भी बच्चा, जैसे मान लीजिए अब कोई बच्चा बर्थ हुआ, वो धीरे धीरे चलना सीखेगा, बोलना सीखेगा, धीरे धीरे उसको विकास होते रहेगा, ठीक है। विकास अव्यवस्थित होता है, ये भी रॉन्ग है, अव्यवस्थित नहीं होता है, सही ढंग से सतत रूप से चलते रहता है, ठीक है। यानी कि विकास एक सतत प्रक्रिया है जो कि चलते रहता है जीवन पर्यंत तक, मतलब आप जब तक जी रहे हो आपका विकास होगा। हो सकता है आपका बॉडी का विकास ना हो, आप और ना बढ़े हो, लेकिन आपका जो है ब्रेन का विकास होते रहता है, कुछ ना कुछ आप नया चीज सीखते रहते हो। ये सभी सटीक आंसर हो गया ऑप्शन 3। विकास एक सतत प्रक्रिया है। विकासात्मक प्रतिमान सांस्कृतिक परिवेश से प्रभावित नहीं होती, होते हैं, ये भी ऑप्शन रॉन्ग है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन 3 करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, बच्चे समाज के बारे में ज्ञान रखने के कौशल मूल्य रीत्या किससे सीखते हैं? आस पड़ोस, धर्म, स्कूल, समकक्षीय समूह। तो इसका सबसे मतलब इसमें जो कूट दिया हुआ है तो ऑप्शन है आपका ए और सी, ए और सी, यानी कि आस पड़ोस और स्कूल। देखिए इसमें आस पड़ोस और स्कूल और समकक्षीय समूह जो ग्रुप में है वो, जैसे मतलब आप कहाँ पर रहते हो, आपका पर्यावरण आसपास का कैसा है, उसमें आप समाज में रहने सीखोगे। जैसे आप मान लीजिए फुटबॉल प्लेयर हो तो आप फुटबॉल प्लेयर एक साथ खेल रहे हो तो उसके बारे में जानोगे, समाज में रहने सीखोगे, दूसरे से बात करने सीखोगे। इसलिए समकक्षीय समूह होता है। स्कूल में भी हम लोग बहुत कुछ सीखते हैं, बच्चे अक्सर स्कूल में जाके कुछ नए चीज़ भी सीखते हैं, समाज के बारे में भी सीखते हैं, कैसे बोलना है, किससे बड़ों से कैसे बात करना है, कैसे सबसे व्यवहार रखना है। आस पड़ोस से भी वही चीज़ है, समकक्षीय समूह, समूह लगभग में, और आस पड़ोस भी आपका एक ही चीज़ हो गया, लेकिन आस पड़ोस में आपका आसपास में हो गया। और तो ये ऑप्शन ए सी डी, यानी कि ये 3 ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। धर्म को हम लोग इसमें नहीं लेंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, जीन पियाजे के सिद्धांतों के अनुसार अनुकूलन किन दो मूल प्रक्रियाओं को समाहित करता है? देखिए जीन पियाजे जो है ना, समायोजन और समावेशन पर थ्योरी दिए थे अपना, तो ये हो गया इसका समायोजन एवं समावेशन, बाकी ऑप्शन इसके अनुरूप नहीं है, तो इसका समायोजन व समावेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के किस स्तर पर बच्चे लंबाई व भार जैसे गुणात्मक आधारों पर वस्तुओं को व्यवस्थित कर पाते हैं, परंतु अमूर्त संरचनाओं की संक्रियात्मकता में कठिनाई महसूस करते हैं। ये एज में वो अपना डेफिनेशन में दिए थे। देखिए ऐसा सात से ग्यारह वर्ष के बीच में ऐसा होता है, आप उनके बारे में और डीपली जान लेंगे तो अच्छा होगा। सात से ग्यारह वर्ष के एज में जो है मूर्त संक्रियात्मक जो व्यवस्था अवस्था है, ये करेक्ट आंसर है, ठीक है, ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांतों के अनुसार व्यक्तिगत वाक बच्चों को अपनी सोच विनिमय विनियमित करने में मदद करता है। ऑप्शन टू है बच्चे की सोच में रुकावट पैदा करता है, ये तो नहीं होगा। बच्चे की आत्मकेंद्रितता दर्शाता है और बच्चे को चुनौतीपूर्ण कार्य दिए जाने पर घटता जाता है, ये तो होगा नहीं। बच्चे को अपनी सोच विनियमित, जो अपना उसका जो सोच है वो अपने आसपास में बोलने में जो है अपना सोच को जाहिर करने में मदद करता है, ये ऑप्शन वन करेक्ट आंसर इसका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार शिक्षक बच्चों के अधिगम में किस प्रकार मदद कर सकते हैं? उपयुक्त इनाम देकर, सख्त सजा देकर, मदद की मात्रा और स्वरूप में बदलाव करके, उन्हें ब्लैक बोर्ड से सारे उत्तर नकल करवाकर। इसका सबसे सटीक आंसर होगा जैसे उपयुक्त इनाम देकर, सख्त सजा देकर, ये तो होगा ही नहीं। मदद की मात्रा वो स्वरूप में बदलाव करके, उसको ऐसा डेवलप करना है बच्चों को जैसे वो उससे और ज़्यादा डेवलप हो पाए, वैसा प्रक्रिया करना होगा, ऐसा काम करना होगा जैसे उसका डेवलपमेंट बढ़ते जाए। तो ये सही आंसर है, ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, पूजा अपनी दोस्त को कहती है कि हमें कक्षा के नियमों का पालन करना चाहिए वरना शिक्षिका हमें बाहर खेलने की अनुमति नहीं देगी। पूजा लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास के किस चरण में है? देखिए ये जो है चरण है आज्ञा पालन एवं दंड अधि अभिविन्यास, ये जो है इनके अनुसार आज्ञा पालन एवं दंड अभिविन्यास का जो है चरण में है। बाकी जो है ऑप्शन इसका नहीं करेक्ट आंसर है, ऑप्शन वन करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, हावर्ड गार्डनर के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? बुद्धिमत्ता, देखिए सही नहीं है, ध्यान दीजिएगा। तो बुद्धिमत्ता एक बुद्धिमत्ता एक स्थिर तथा स्थायी विशेषता है, ये रॉन्ग हो गया, मतलब ये करेक्ट आंसर हो जाएगा इसके लिए क्योंकि ये सही नहीं है। बाकी देखिए बुद्धिमत्ता कुछ परिपोषित वो विकसित किया जा सकता है उनके अनुसार। बुद्धिमत्ता किसी एक सामान्य अखंड से हावी नहीं होती अपितु कई प्रकार की होती है, ठीक है। और चौथा है बुद्धिमत्ता को एकाकी आयाम में सहबद्ध नहीं किया जा सकता, ये इसका सभी सही है, ये गलत है, तो ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर है। चलिए जो आज का अंतिम क्वेश्चन में चलते हैं, question number ten. Question number ten में देखिए एक बाल केंद्रित शिक्षा में, देखिए शिक्षा जो होता है बाल केंद्रित ही होना चाहिए, जो शिक्षक केंद्रित होगा तो भी गलत हो जाएगा, बाल केंद्रित शिक्षा ही सबसे सर्वोत्तम माना गया, ठीक है। ऑप्शन वन में है शिक्षिका की कोई भूमिका नहीं होती, ये रॉन्ग है। शिक्षिका की सक्रिय भूमिका होती है तथा विद्यार्थी निष्क्रिय होते हैं, विद्यार्थी निष्क्रिय होते हैं, ये रॉन्ग है। विद्यार्थियों की सक्रिय भूमिका होती है तथा शिक्षिका निष्क्रिय होती है, शिक्षिका भी निष्क्रिय होने से नहीं चलेगा। शिक्षिका व विद्यार्थी दोनों ही सक्रिय भूमिका होते हैं, ये करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन फोर इसका करेक्ट आंसर है। इसी के साथ आज का क्लास समाप्त होता है। तो ऐसे ही क्लासेस के लिए बने रहे, चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.